जिस प्राणी का मन अपने आहंकार के मद में चूर, जीवन भर केवल सकाम कर्मों में उलजह रहेगा, उसे मृत्यू के समय अच्छानक श्रीहरी की याद कैसे आएगी? तुमने ठीक ही कहा? प्रित्यू के समय प्राणी के मन में जो भाव होते हैं, उसी की अनुसार उसकी अंतगती होती है तो यदि मरने की समय प्राणी के मन में चंपत्ति, घरबार या सगे सम्मंधियों के साथ मुह ममता के भाव प्रवल होंगे तो उन्ही इच्छाओं के अनुसार नया जन्म होगा और यदि मरने के समय प्राणी संसार की सारी माया ममता को भूल कर, केवल श्री हरी के चरणों में मन को स्थिर करके प्राणों का त्यात करे, तो उसी इक्षाणों से मोक्षी प्राप्ति हो जाती है हिरिन्या कशप को ब्रमा जी के वर्दान से जो दुरलभ शक्ति प्राप्त होई उसका उप्योग यदिवह सात्विक और धार्मिक कारियों के लिए करता, तो सारे ब्रह्मांड में स्वयम भगवान को छोड़ कर, उनसे महान और कोई नहीं होता अच्छा प्राणी विजय और सफलता पाकर जुक जाता है, परन्तु नीच प्राणी सफलता के मद में पागल हो जाता है जिस प्राणी का मन अपने अहंकार के मद में चूर, जीवन भर केवल सकाम कर्मों में उलजह रहेगा उसे मृत्यू के समय अच्छानक श्रीहरी की याद कैसे आएगी तुमने ठीक ही कहा, कि यदि जीवन भर प्राणी केवल सकाम कर्मों में ही उलजह रहेगा तो अंत समय में उसे श्रीहरी चर्णों का ध्यान कभी नहीं आएगा इसलिए ये आवश्यक है कि मनुष्य सारा जीवन अपनी दिन चरिया में नित्य प्रती थोड़ी देर के लिए बाकी सब कामों को भूल कर केवल श्रीहरी का समर्ण करे कर दो अंत समय में